तो वेलकम है दोस्तों, नमस्कार है आप सभी का। इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं जितने भी लोग geography रखे हैं, ठीक है, और उनको अगर पढ़ना है आपको climatology, ठीक है, जिसको बोलते हैं जलवायु विज्ञान, और oceanography यानी कि समुद्र विज्ञान, तो ये दोनों जो टॉपिक हैं इसी वीडियो में पूरा का पूरा नोट्स दिया जा रहा है, ठीक है। इसमें important question भी हम लोग निकाल लेंगे geography major paper. तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले ये रहा इसका syllabus, climatology and oceanology, इसको हिंदी में जलवायु विज्ञान और समुद्र विज्ञान बोलते हैं। ये है इसका syllabus, ठीक है। ये सारी चीज़ें आपको पढ़नी है। कौन सा, यहाँ से कोर्स कंटेंट लिखा है ना, इसके नीचे वाला, ठीक है, ये पांच टॉपिक। अब उसी के रिगार्डिंग यह जो है यहाँ पे आपके वन मार्क्स वाले क्वेश्चन हैं, शॉर्ट आंसर टाइप के, फर्स्ट ऑफ ऑल, ठीक है। उसके बाद शुरू हो जाते हैं आपके यहाँ से शॉर्ट आंसर टाइप के क्वेश्चन, और इसमें से मैं कुछ छांट के important question निकाला हूँ, तो चलिए देखते हैं। और बाकी सभी क्वेश्चन भी इम्पोर्टेंट है, लेकिन ज़्यादा आने की संभावनाएं जो हैं उसको मैं यहाँ पे छांट के निकाला हूँ, ठीक है। तो चलिए उसको देखते हैं। इसमें हमारा पहला क्वेश्चन है कि ऊष्मा संतुलन से आप क्या समझते हैं। इसी को हम लोग क्वेश्चन थोड़ा सा बदल के कर सकते हैं कि ऊष्मा संतुलन क्या है, इसकी क्रियाविधि बताइए, ठीक है। What is heat balance, discuss its mechanism. तीसरा क्वेश्चन सेम है, तीनों क्वेश्चन का आंसर सेम होगा कि ऊष्मा बजट क्या है, ठीक है, इसकी क्रियाविधि बताइए। What is heat budget, explain its mechanism, ठीक है। तो देख लीजिए यहाँ पे इसका आंसर बताया गया है, और ये आपका पाँच मार्क्स का क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। क्या करना है, कैसे तैयार करना है, तो जो भी क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया है आंसर, क्वेश्चन का आंसर, इसको आपको केवल पढ़ना है, यहाँ से केवल नॉलेज लेना है, और जो चीज़ समझ में आए उसको क्वेश्चन लिख लीजिए अपने कॉपी में, और उसको आंसर लिखना है अपने शब्दों में, ठीक है, घर में। और छोटा सा नोट बना के जाइएगा, एग्जाम से पहले दस पेज का एक नोट बना लीजिएगा इस सब्जेक्ट का, और एग्जाम से पहले ये दस पेज का नोट्स पढ़ के चले जाइएगा, ठीक है। इस किताब से आपको जो नोट्स दिया जा रहा है इस पेपर से, गेस पेपर से, आप लोग नोट्स बनवा लीजिएगा, और जो लोग गेस पेपर नहीं खरीदे हैं खरीद लीजिएगा, या फिर बुक खरीद लीजिएगा, ठीक है। क्वेश्चन है हमारा, वायुमंडलीय दाब पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखें, ठीक है। इसी क्वेश्चन को दूसरे तरह से बताया गया है कि वायुमंडलीय दाब से आप क्या समझते हैं, या फिर वायुमंडलीय दाब से आप क्या समझते हैं, या इसका अर्थ बताइए, या फिर वायुमंडलीय दाब को संक्षिप्त टिप्पणी लिखें, ठीक है। तीनों भी जो भी आए क्वेश्चन वायुमंडलीय दाब पर आपका इस तरह से आंसर हो जाएगा, ठीक है। फिर है चिनूक पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखें, ये उतना इम्पोर्टेंट नहीं है।
नेक्स्ट है निरपेक्ष आर्द्रता जो है पर प्रकाश डालें। और अगला है मानसून को परिभाषित करें। मानसून के बारे में सबको जानता है, अगर नहीं जानते हैं तो यहाँ से पढ़ लेना है थोड़ा सा आपको, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हमारा यहाँ पे IMPORTANT QUESTION आता है कि समुद्र विज्ञान को परिभाषित करना है आपको, ठीक है। oceanography क्या है, what is oceanography, define oceanography, या फिर what is the meaning of oceanography, इसको आपको डिफाइन करना है, ठीक है। आगे देख लेते हैं नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है प्रशांत महासागर की जल धाराओं का वर्णन करना है, discuss the currents of the Pacific Ocean, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं तो हमारा क्वेश्चन है लॉन्ग आंसर टाइप, जो कि आपके एग्जाम में आएंगे, ठीक है, पंद्रह मार्क्स के, समझ गए। और इसका आंसर करना है आपको चार सौ शब्दों में, यानी कि दो खड़ा पन्ना में। अब चलिए यहाँ से IMPORTANT QUESTION निकालते हैं। तो हमारा पहला IMPORTANT QUESTION आता है कि वायुमंडल के संगठन एवं संरचना का वर्णन करें। इंग्लिश में है कि describe the composition and structure of the atmosphere, ठीक है। और यहाँ पे बहुत सारे बहुत लंबा लंबा यहाँ पे आंसर किया गया है। आपको यहाँ से केवल नॉलेज लेना है, केवल पढ़ना है और अपना छोटा सा एक नोट बनाना है इसको पढ़ के, और उसी नोट को फिर विस्तार से जा कर के एग्जाम में लिख दीजिएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला हमारा IMPORTANT QUESTION है कि कौन से कारक सूर्य ताप के वितरण को प्रभावित करते हैं, ठीक है। या फिर क्वेश्चन इस तरह से भी आ सकता है कि सूर्य ताप को प्रभावित करने वाले कारकों की विवेचना करें, ठीक है, ये क्वेश्चन है। नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं IMPORTANT QUESTION कौन सा हमारा आ रहा है। तो हमारा आ रहा है कि वायुमंडलीय दाब का अर्थ क्या है, ठीक है। वायुमंडलीय दाब के क्षैतिज एवं लंबवत वितरण की व्याख्या करें, ठीक है। इंग्लिश में है कि what is the meaning of atmospheric pressure, describe the horizontal and vertical distribution of atmospheric pressure, ठीक है। और एटमॉस्फेयर को किससे मापा जाता है, वायुमंडलीय एटम, सॉरी एटमॉस्फेरिक प्रेशर को किससे मापा जाता है, जो यंत्र होता है बैरोमीटर, ठीक है। इन सब के बारे में याद कर लेना है, वन मार्क्स वाले आपके क्वेश्चन यहीं से बनेंगे, ठीक है। चलिए आगे देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो यहाँ पे एक छोटा सा क्वेश्चन है, छोटा सा नहीं बड़ा ही क्वेश्चन है लेकिन इम्पोर्टेंट नहीं है। पवन का वर्गीकरण करें, ग्रहीय पवन जितने होते हैं उन सब पे छोटा-छोटा आपको नोट लिखना है, ठीक है। तो अगर आपके पास एक्स्ट्रा टाइम है, टाइम दे पाते हैं तो इन सबको भी पढ़ लें, ठीक है, जितने भी अदर क्वेश्चंस हैं। नेक्स्ट हम लोग देख लेते हैं तो हमारा यहाँ पे एक क्वेश्चन है, थोड़ा सा इम्पोर्टेंट है, हो जाता है, जेट स्ट्रीम क्या है, इसकी विशेषताओं का उल्लेख करें, ठीक है। What is jet stream, discuss its characteristics and importance. आगे देख लेते हैं तो हमारा क्वेश्चन यहाँ पे नेक्स्ट शुरू हो जाता है और ये इम्पोर्टेंट है यार, मतलब उतना इम्पोर्टेंट नहीं है, ठीक है। तो एक होता है सेमी इम्पोर्टेंट जिसको मैंने कलर नहीं किया है, तो मेघों के प्रकारों का विवरण देना है इसमें। नेक्स्ट है इसी क्वेश्चन को कि विभिन्न आधारों पर मेघों का वर्गीकरण कीजिए, मतलब जो भी मेघ होता है उसको प्रकार बताना है और उनकी विशेषताएं बतानी है, ठीक है। और मेघों का अंतर्राष्ट्रीय वर्गीकरण कैसे किया गया है, इसका भी आंसर सेम इसी टाइप से हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे देख लेते हैं। तो ये थोड़ा सा हार्ड क्वेश्चन हो जाता है कि थॉर्नवेट द्वारा प्रस्तुत जलवायु वर्गीकरण की व्याख्या कीजिए, ठीक है। या फिर यहाँ पे पूछ सकता है कि थॉर्नवेट जलवायु परिवर्तन पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखें, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तो हमारा यहाँ पे क्वेश्चन आ जाएगा, इसमें थोड़ा सा मैथ आ जाता है, ठीक है, थॉर्नवेट वाला में। यहाँ पे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है, इसको आप लोग नोट कर लीजिएगा कि भारत को जलवायु प्रदेशों में विभक्त कीजिए, ठीक है, और अपने विभाजन का आधार स्पष्ट कीजिए। इंग्लिश में है कि divide India into climatic sorry climatic region and clarify the basis of your classification. दूसरा क्वेश्चन यहीं पे हमारा बनता है सेम इसी आधार पे कि भारत के जलवायु प्रदेशों की व्याख्या, व्याख्यात्मक विवरण दीजिए, ठीक है। या फिर पूछ सकता है कि भारत को कितने जलवायु प्रदेशों में बांटा गया है, विस्तार से बताइए। या फिर भारत के जलवायु प्रदेशों पर विभिन्न विद्वानों द्वारा दी गई योजनाओं की समीक्षा कीजिए। व्लादिमीर कोपेन द्वारा बताए गए भारत के जलवायु प्रदेश, ये भारत के जलवायु प्रदेश ये कॉमन है, ठीक है। इसका आंसर आ जाए और ये क्वेश्चन कहीं पे, क्वेश्चन भी कहीं पर भी रहे भारत के जलवायु प्रदेश, आपको आंसर कर देना है सेम, ठीक है। तो पढ़ लेना है इसको अच्छे से, नोट बनाना है। कितना पेज का नोट बनाइएगा, दस या बारह मैक्सिमम, ठीक है। चलिए देख लेते हैं अगला हमारा क्वेश्चन। तो अब मात्र एक या दो क्वेश्चन है इंपॉर्टेंट। एक क्वेश्चन है हमारा यहाँ पे, अल नीनो और ला नीनो परिघटना का वर्णन करें, ठीक है। और इसमें आपको थोड़ा सा जो है डाटा याद रखना पड़ता है, ये सारे डाटा, ठीक है। अल नीनो और ला नीनो इम्पोर्टेंट हो जाता है और ये आपका ऑब्जेक्टिव में भी आ सकता है, ठीक है। और इसके बाद आई थिंक और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन नहीं है शायद, और एक है ज्वार भाटा, इसको आप लोगों ने क्लास नाइन में भी पढ़ा होगा। ज्वार भाटा क्या है, ज्वार भाटा के उत्पादक बल व प्रकारों का वर्णन करें, ठीक है। What is tides, discuss tides, ठीक है। जो भी प्रोसेसिंग होता है इसका, इस प्रोसेस को भी बताना है, फोर्स एंड इट्स टाइप्स। तो चलिए यहाँ पे पूरा का पूरा कंप्लीट हो जाता है। हमारे जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है मैंने हाईलाइट कर दिया है और इसका PDF मैं वीडियो का डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, ठीक है। PDF वीडियो का डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, वहाँ से डाउनलोड कर लीजिएगा और पढ़िएगा। बाकी गैस पेपर जो लोग नहीं लिए हैं प्रोफेसर खरीद लीजिएगा, ठीक है। ये पतला होता है, तीस पैंतीस रुपये लेगा। मिलते हैं अगले वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए बाय। PDF वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Thank you for watching this video.